तो मेरे पास एक चैलेंज आया है सवाल के रूप में। तो बेसिकली ये जानना चाहते हैं कि bandlab में side chain कैसे किया जाता है। हालांकि bandlab में कोई सीधा सीधा कोई डायरेक्ट तरीका नहीं है, लेकिन फिर भी उसमें साइड चेनिंग की जा सकती है। अगर आपको ये पता हो कि साइड चेनिंग का कॉन्सेप्ट क्या होता है तो आप उसको कर सकते हैं अप्लाई। तो बताता हूँ बिना कोई समय गवाए, चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। Here we go.
तो सबसे पहले तो ये समझ लेते हैं कि साइड चेनिंग या side chain क्या होती है। तो ये एक तरह का वो कंप्रेशन मेथड है जो मल्टी लेयर चैनल पे काम करता है और हम किस इंस्ट्रूमेंट को प्रायोरिटी में रखना चाहते हैं और किसको सेकेंडरी में रखना चाहते हैं वो हम इससे आसानी से अचीव कर पाते हैं। इसको एक तरह का ऑटोमेशन फंक्शन भी मान सकते हैं। ये कुछ इस तरह से काम करता है, जैसे एक ग्लास है, ये ग्लास प्रोजेक्ट की वॉल्यूम की तरह है, मतलब कि यही लिमिटेशन है, सारी साउंड इसी के अंदर आ सकती है। और ये जो बड़ी बड़ी जो बॉल्स दिख रही हैं ये सब हैं किक, और जो छोटी बॉल्स हैं ये सब हैं बेस। तो जब बड़ी बॉल आ जाती है उसके बाद भी हमारे पास बेस के लिए जगह होती है। तो बेस को हम कुछ इस तरह से सेट कर देते हैं कि बेस भी अच्छे से उसमें मिक्स हो जाता है और किक भी। खासतौर पर ये बेस और किक के लिए ज्यादा इस्तेमाल किया जाता है, जैसे कि जब किक आए तो बेस का वॉल्यूम थोड़ा सा डिम हो जाए ताकि किक बहुत सॉलिड और स्ट्रॉन्ग सुनाई दे। पहले जब कंप्यूटर से रिकॉर्डिंग नहीं होती थी तब ये सब काम मैनुअल रिकॉर्ड किया जाता था। रिकॉर्डिंग के टाइम पे ही ऑटोमेशन करके ये साइड चेनिंग कर लिया करता था। लेकिन आज कंप्यूटर आ गए हैं, अच्छे अच्छे सॉफ्टवेयर आ गए हैं, तो आज ये सारा काम कंप्यूटर हमारे लिए कर देता है, वो भी ज्यादा परफेक्शन और ज्यादा एक्यूरेसी के साथ। साइड चेनिंग कैसे की जाएगी ये समझाने के लिए मैंने एक बेसिक सा प्रोजेक्ट क्रिएट किया हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो किक है, ये है किक, ये हर बार फर्स्ट काउंट पे आ रही है। तो मतलब कि मुझे हर फर्स्ट काउंट पे बेस को डिम करना है। जब ऑटोमेशन ऑन कर देते हैं तो ये हॉरिजॉन्टल लाइन आपको दिखाई देने लगेगी, ये व्हाइट कलर की। इसी में हमें छेड़छाड़ करनी है, तो इसके लिए मैं इसको जूम इन कर लेता हूँ। आप यहाँ से भी जूम इन कर सकते हैं या आप कंट्रोल की दबा के माउस के व्हील को अगर आप मूव करेंगे तो ये जूम हो जाएगा। यहाँ से बेस शुरू होता है, तो बेस का फर्स्ट जो काउंट है वो यहाँ पे है। अब मैं माउस पॉइंटर को यहाँ लेके आऊँगा जिस जगह पे मुझे एक पॉइंट क्रिएट करना है, और डबल क्लिक कर दूंगा। तो यहाँ पे एक ऑटोमेशन पॉइंट क्रिएट हो गया। इस जगह पे मुझे एक पॉइंट और क्रिएट करना है, तो इसके अलाइंड में एक पॉइंट और क्रिएट करता हूँ डबल क्लिक करके, और एक पॉइंट और मैं क्रिएट करूंगा बीच में। तो यहाँ पे मेरे पास 3 पॉइंट्स हो गए। और अब जो बीच वाला जो पॉइंट है इसको मैं नीचे लेके आ जाऊंगा कुछ इस तरह से। जब भी फर्स्ट काउंट पे किक आएगी बेस का वॉल्यूम डिम हो जाएगा। यहाँ पे गौर कीजिएगा, जब मैं इसको मूव कराऊंगा तो ये जहाँ पे फर्स्ट काउंट आया वहाँ पे वॉल्यूम 0 हो गया है, और जब मैं आगे बढ़ रहा हूँ तो धीरे धीरे ये वॉल्यूम वापस आ गया। मतलब कि इस जगह पे जब किक आ रही है तो बेस गायब हो रहा है और फिर जल्दी से वापस आ जाता है इधर, मतलब सेकंड काउंट तक पूरा तरह से वापस आ चुका है। इसके बाद ये सेकंड पार्ट है जहाँ पे फिर से किक आ रही है, तो यहाँ पे भी एक पॉइंट क्रिएट करते हैं, यहाँ पे भी एक पॉइंट क्रिएट करते हैं, और एक पॉइंट बीच में क्रिएट करते हैं और फिर से वही करते हैं, इसको वॉल्यूम को डाउन कर देते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे भी ये सेम चीज़ होगी, जैसे ये इस जगह किक आएगी, बेस गायब और वापस आ गया सेकंड काउंट तक। ऐसे ही पूरे ट्रैक पे अप्लाई करना है। हालांकि आपको समझाने के लिए मैं एक छोटे से पार्ट पे इसको अप्लाई कर देता हूँ और फिर इसको सुन के देखते हैं इसमें क्या चेंज आता है। तो अब आप देख सकते हैं कि मैंने ऑटोमेशन पॉइंट्स क्रिएट कर दिए हैं और जहाँ पे मुझे बेस नहीं चाहिए वहाँ पे मैंने उसको डिम कर दिया है और जहाँ पे चाहिए वहाँ पे वो वापस आ गया। तो आधे पार्ट में मैंने ये ऐड किया और आधे पार्ट में नहीं किया। तो चलिए मैं इसको शुरू से एक बार प्ले करके आपको सुना देता हूँ। यहाँ आप ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे वॉल्यूम कम होता है। तो ये हो गई साइड चेनिंग। तो यही आपको भी करना है दोस्तों। अब साइड चेनिंग सिर्फ आप ऐसा नहीं है कि सिर्फ बेस पे ही करेंगे, ये और भी इंस्ट्रूमेंट के साथ अप्लाई कर सकते हैं, जैसे वोकल के साथ अप्लाई कर सकते हैं, कीज़ के साथ अप्लाई कर सकते हैं, किसी और इंस्ट्रूमेंट जो यहाँ पे क्लैश करता होगा किक के या वोकल्स के साथ या स्ट्रिंग के साथ या किसी और चीज़ के साथ जिसको आप प्रायोरिटी में रखना चाहते हैं।
तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको ये समझ में आ गया होगा कि bandlab में साइड चेनिंग कैसे की जा सकती है। अगर मेरे वीडियो से आपको कुछ भी हेल्प मिल रही है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मुझे बताइएगा, और कोई सुझाव है आपके पास या कोई सवाल है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बिल्कुल बेझिझक बिंदास होकर टाइप कीजिए और मुझे बताइए। लाइक करना ना भूलिए, क्योंकि अगर आप लाइक करते हैं तो मुझे प्रोत्साहन मिलता है नेक्स्ट वीडियो को और अच्छे से बनाने के लिए। सब्सक्राइब करना ना करना वैसे तो आपकी मर्जी है, लेकिन अगर करेंगे तो चैनल को एक बूस्ट मिलेगा, चैनल और स्ट्रांग होगा, तो उसमें भी आप मेरी मदद कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।